राज्यसभा चुनाव के लिए नामांकन का आज आखिरी दिन है। नामांकन से पहले कांग्रेस विधायक दल की बैठक है। बैठक के लिए विधायकों का पहुँचना शुरू हो चुका है। पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा इस बैठक को लेने वाले हैं। कांग्रेस के तमाम विधायक इस बैठक में मौजूद रहेंगे। कुमारी सैलजा नामांकन के दौरान नहीं रहेंगी मौजूद। तो अहम बात यह है कि कुमारी शैलजा मौजूद नहीं रहेंगी और अहम इस बैठक को करार दिया जा रहा है। पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ये बैठक ले रहे हैं। तमाम विधायक इस बैठक के लिए पहुँच रहे हैं और विधायकों का पहुँचना भी शुरू हो चुका है। दीपेंद्र सिंह हुड्डा अपना नामांकन भरने वाले हैं। नामांकन से ठीक पहले इस बैठक का आयोजन किया गया है। पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो कि नेता प्रतिपक्ष हैं, वो इस बैठक को लेने वाले हैं। तमाम विधायक इस बैठक में पहुँचने वाले हैं और खास बात यह है कि कुमारी सैलजा इस बैठक में शिरकत नहीं करेंगी। वहीं विधायकों का पहुँचना शुरू हो चुका है। कांग्रेस के विधायक इस बैठक के लिए पहुँचने भी शुरू हो चुके हैं। अहम इस बैठक को कई मायनों में करार दिया जा रहा है। अगर बात करते हैं कुमारी सैलजा की, तो कुमारी सैलजा इस बैठक में नहीं पहुँच रही। और जहाँ तक बात करते हैं राज्यसभा के चुनाव की, तो पहले कुमारी सैलजा का नाम भी सामने आ रहा था कि शायद उनके नाम का भी ऐलान किया जा सकता है। इसी खबर पर हमारे साथ हमारे संवाददाता अनिल मोर लाइव जुड़ चुके हैं। रुख करते हैं अनिल मोर का। अनिल, जिस तरह से खबर निकलकर सामने आई है, विधायक दल की बैठक है, अहम इस बैठक को कई मायनों में करार दिया जा रहा है, क्या कुछ खास रह सकता है?
देखिए, राज्यसभा चुनाव के लिए नॉमिनेशन का आज आखिरी दिन है। तीनों ही उम्मीदवार, दो उम्मीदवार बीजेपी के दुष्यंत कुमार गौतम और रामचंद्र जांगड़ा, वहीं कांग्रेस के उम्मीदवार दीपेंद्र हुड्डा आज नामांकन भरेंगे।
जी।
दीपेंद्र हुड्डा तकरीबन साढ़े बारह बजे नॉमिनेशन भरेंगे।
जी।
नॉमिनेशन से पहले जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा का ये आवास है, मैं उनके आवास पर ही मौजूद हूँ। यहाँ पर जो कांग्रेस विधायक है, कांग्रेस विधायकों की बैठक बुलाई गई। अब से थोड़ी देर बाद नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपने आवास पर पहुंचेंगे। दीपेंद्र हुड्डा भी थोड़ी देर में अपने आवास पर आने वाले। पहले यहाँ पर बैठक होगी, फिर शक्ति प्रदर्शन के जरिए, क्योंकि तमाम के सारे के सारे विधायक विधानसभा जाएँगे भूपेंद्र सिंह हुड्डा दीपेंद्र हुड्डा के साथ, और कई पूर्व मंत्री भी शामिल होंगे। एक शक्ति प्रदर्शन करते हुए फिर नॉमिनेशन भरा जाएगा। मैं आपको पहली तस्वीरें दिखाना चाहूंगा। मैं आवास पर मौजूद हूँ।
जी।
विधायक पहुंचने शुरू हो चुके हैं। जयवीर वाल्मीकि है जो खरखोदा से विधायक है, वरिष्ठ विधायक है, वो यहाँ पे पहुंच चुके हैं।
जी। जी।
और जो नेता हैं दूसरे, वो संगठन के वो नेता भी यहाँ पे पहुंचने शुरू हो चुके हैं, क्योंकि जिस तरीके से कांग्रेस में टिकट दी गई है कुमारी सैलजा को दरकिनार करके दीपेंद्र हुड्डा पर पार्टी ने दाव लगा है, पार्टी ने राज्यसभा की टिकट दी है और कहीं ना कहीं एक बड़ा हम कह सकते हैं जो कांग्रेस आलाकमान की तरफ से फैसला लिया गया है, उसी को देखते हुए, क्योंकि हरियाणा में राज्यसभा की तीन सीटें खाली हो रही है, एक सीट, एक सीट पर उपचुनाव होना है और दो सीटों पर नियमित चुनाव होना है। नियमित चुनाव में से एक सीट कांग्रेस के खाते में जाना बिल्कुल तय है। हालांकि बीजेपी तीसरा उम्मीदवार उतार देती तो शायद थोड़ा एक जो रोचक मुकाबला होता, लेकिन अब बिल्कुल स्थिति स्पष्ट हो चुकी है।
जी।
अब स्थिति यही है कि दो सीट बीजेपी के खाते में जाएगी, एक सीट कांग्रेस के खाते में जाएगी। जयवीर वाल्मीकि साहब यहाँ पे मौजूद हैं, हम उनसे भी जानेंगे कि जयवीर वाल्मीकि जी, टिकट अब उम्मीदवार बना दिया है दीपेंद्र हुड्डा को राज्यसभा के लिए, आप जो कांग्रेस आलाकमान का फैसला कितना नफे का फैसला देखते हैं?
कितना फायदा होगा पार्टी?
देखिए, इसमें नफ़े की बात नहीं होती, ये पार्टी का फैसला है और पार्टी के फैसले का हम स्वागत करते हैं। और उसी के ऊपर दीपेंद्र जी युवा जोश है और पहले भी सक्रिय रूप से काम करते रहे हैं पार्टी के लिए, मजबूती इससे कांग्रेस और मजबूत होगी।
आप कह रहे हैं कांग्रेस मजबूत होगी, लेकिन कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष थी कुमारी शैलजा, उनको दरकिनार करके दीपेंद्र हुड्डा को टिकट दी गई है। इस तरह की बातें भी है कि जो एक दलित वर्ग है उसमें कहीं ना कहीं भविष्य में नाराजगी हो सकती है। आप भी उसी समाज से आप क्या क्या मानना है दीपेंद्र को लेकर?
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं होती, ये तो पार्टी के फैसले होते हैं, पार्टी ने फैसला लिया उसका स्वागत करते हैं हम। पार्टी सब एक उसमें राय में है, उसमें कोई सवाल नहीं।
अगर देखें जिस तरीके से दो उम्मीदवार बीजेपी के कांग्रेस के, लगभग तय है कि कांग्रेस का उम्मीदवार चुना जाएगा राज्यसभा के लिए। दीपेंद्र राज्यसभा के तौर पर, सांसद के तौर पर चुने जाते हैं, तो पार्टी को कितनी मजबूती मिलेगी दीपेंद्र के राज्यसभा में जाने से?
देखिए, मैं वही तो कह रहा हूँ ना भाई, युवा सांसद है हमारे, पहले भी सांसद रहे हैं ये और हमेशा से पार्टी के मजबूती के लिए काम किया है। ये तो वो शख्स है, दीपेंद्र जी तो रात के 12-1 बजे तक काम करते।
बिल्कुल, देखिए यही इनका कहना है कि दीपेंद्र हुड्डा के आने से पार्टी को मजबूती मिलेगी, क्योंकि दीपेंद्र हुड्डा की अगर बात करें रोहतक से तीन बार सांसद बन चुके हैं, पार्टी ने राज्यसभा उम्मीदवार के तौर पर उनको उतारा है और जिस तरीके से जो संख्या बल है, कांग्रेस के पास इकतीस विधायक है और उसके लिहाज से दीपेंद्र हुड्डा का राज्यसभा में जाना बिल्कुल तय है।
जी।
अगर बीजेपी तीन उम्मीदवार उतारती तब वोटिंग की नौबत आती है, लेकिन फिलहाल जो स्थिति है, क्योंकि बीजेपी अपने दो उम्मीदवार उतार रही है, कांग्रेस एक उम्मीदवार उतार रही है, बीजेपी के दो में से एक उम्मीदवार उपचुनाव के लिए उतारा जाएगा, नियमित चुनाव के लिए बीजेपी का एक उम्मीदवार होगा, कांग्रेस का एक उम्मीदवार होगा।
जी।
तो संख्या बल के आधार पर लगता है कि चुनाव की नौबत भी नहीं आएगी, दीपेंद्र हुड्डा चुन लिए जाएंगे। जी
जी, तो फिलहाल की अगर स्थिति की बात करते हैं तो राज्यसभा के जो चुनाव थे उससे ठीक पहले ये भी कहा जा रहा था कि कुमारी सैलजा भी इस दौड़ में कहीं ना कहीं शामिल हैं। अब कुमारी सैलजा को कहीं ना कहीं दरकिनार किया गया है, इसका असर क्या हो सकता है? क्या कोई नाराजगी भी देखने को मिल सकती है? जी, तो जिस तरह से अब हम बात कर रहे हैं, राज्यसभा के चुनाव है, नामांकन का आखिरी दिन है और उस लिहाज से अगर देखें तो कांग्रेस विधायक दल की बैठक है। बैठक में पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा पहुंच रहे हैं। तमाम विधायकों का पहुंचना भी शुरू हो चुका है और जिस तरह राज्यसभा चुनाव थे उससे ठीक पहले ये कहा जा रहा था कि शायद सैलजा कि सैलजा जो है इस रेस में कहीं ना कहीं शामिल हैं, लेकिन तब यही लगा था कि शायद टिकटों के आवंटन में दिखाई देगा, ये असर नजर आएगा, लेकिन प्रदेश अध्यक्ष कुमारी सैलजा को दरकिनार करके टिकट दी गई है दीपेंद्र हुड्डा को। तो अनिल, जिस तरह से ये स्थिति अब बन रही है उसमें देख रहे हैं कि दीपेंद्र हुड्डा को टिकट दिया गया है, लेकिन इसका सीधा असर ये भी है कि प्रदेश अध्यक्ष को दरकिनार किया गया है। इसका क्या असर पार्टी में पड़ सकता है? क्या कोई नाराजगी भी विधायक दल के अंदर कहीं नजर आ सकती है?
देखिए, दो दिन पहले आरती आपको याद होगा कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा की तरफ से अपने तमाम विधायकों को दिल्ली अपने आवास पर बुलाया गया था।
जी।
वहां पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने सभी विधायकों के साथ लंच किया था और उसी वक्त जितने भी विधायक थे, क्योंकि जो ज़्यादा कांग्रेस के इकतीस विधायक है, इन इकतीस विधायक में तकरीबन छब्बीस से सत्ताईस विधायक हुड्डा समर्थक है और इन विधायकों की तरफ से बात हुड्डा साहब के सामने रखी गई कि दीपेंद्र हुड्डा को राज्यसभा उम्मीदवार बनाया जाए।
जी। जी।
फिर वहीं से भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपनी लॉबिंग स्टार्ट करते हैं।
जी।
जो कांग्रेस के आलाकमान के बड़े नेता थे उनको विश्वास में लिया जाता है, चाहे कांग्रेस के प्रभारी गुलाम नबी आज़ाद हो या कांग्रेस का जो शीर्ष नेतृत्व हो, फिर उनके सामने दीपेंद्र हुड्डा का नाम रखा जाता है। फिर ये नफा नुकसान वहां पर गिनाया जाता है, सियासी तौर पर सारी बातें वहां पर रखी जाती है कि अगर दीपेंद्र हुड्डा को राज्यसभा उम्मीदवार बनाया जाता है तो कांग्रेस को क्या क्या फायदे हो सकते हैं। और कहीं ना कहीं कांग्रेस आलाकमान फिलहाल रिस्क के मूड में कतई नहीं जाए, क्योंकि जो ज्योतिरादित्य सिंधिया का जो पूरा का पूरा इंसिडेंट आपने देखा, जिस तरीके से सिंधिया ने कांग्रेस छोड़ी, बीजेपी ज्वाइन की, बीजेपी में वो राज्यसभा के उम्मीदवार कमलनाथ सरकार पर संकट के बादल है।
जी। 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 हम्म। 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 जी।
तो ऐसे में कांग्रेस नेतृत्व के पास किसी तरह का रिस्क लेने का मूड नहीं था, वो रिस्क लेने की स्थिति में नहीं था और कांग्रेस आलाकमान को पता था कि।
बिल्कुल। जी। जी। जी बिल्कुल अनिल, बहुत सही आपने बताया कि इस वक्त कांग्रेस नेतृत्व कोई रिस्क लेने के मूड में नजर नहीं आ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो कांग्रेस विधायक दल की बैठक है और काफी अहम बैठक इसे करार दिया जा रहा है।